Hello students, happy new year everyone. आज हम सेमेस्टर टू का चैप्टर वन पुत्री मम खलु निद्राति पढ़ेंगे। तो पुत्री यानी डॉटर, मम मीन्स माय, खलु यानी ट्रूली और निद्राति यानी स्लीपिंग, तो माय डॉटर इज़ स्लीपिंग. यहाँ पे कोई भी मदर होती है अपने बच्चे को सुना सुलाने के लिए कोई लोरी गाती है और सुलाती है, झूला झुलाती है उस टाइम पे। तो हमको भी वैसे यहाँ पे एक चैप्टर दिया है, विश्वास नाम के पोएट ने लिखा है। तो ये हमको वो डॉटर को सुलाने के लिए कौन से कौन से एनिमल्स और बर्ड्स को दूर भगाती है और उनके बारे में क्या बोलती है और अपनी बच्ची कैसी है वो यहाँ पे उसने बोला है। तो हम फर्स्ट जो है वो श्लोक पढ़ेंगे। पुत्री मम खलु निद्राति, पुत्री मम खलु निद्राति, सुंदर शयने सुखमय वसने, पुत्री मम खलु निद्राति। तो आपको मैंने जो जैसे उसका हेडिंग था उसमें मैंने आपको समझाया था कि my daughter is sleeping. Second line में वही बोलना है हमको, my daughter is truly sleeping. सुंदर शयन का मीनिंग है शयन यानी बेड और सुंदर यानी ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल बेड एंड सुखमय वसन, वसन यानी क्लोथ। तो उसका मीनिंग होगा कि in a comfortable cloth my daughter is truly sleeping. तो वापस से मैं पूरा ट्रांसलेशन करती हूँ। My daughter is sleeping, my daughter is truly sleeping in a beautiful bed, in a comfortable cloth, my daughter is truly sleeping. तो ऐसे जितने भी पैराग्राफ आएंगे उस पैराग्राफ में वो मदर ने अपने डॉटर के लिए कोई ना कोई एडजेक्टिव यूज़ किए हैं, तो आपको वो एडजेक्टिव याद रखने हैं, वो जो डॉटर के लिए यूज़ किया हुआ है वो। आगे हम दूसरा पैराग्राफ पढ़ेंगे जिसमें रे रे वायस कर्कश कंठ, कर्कश कंठ यानी हार्श वॉइस, वायस का means crow, O crow, do not make noise, harsh voice, मारट मारट, उसका भी मतलब है कि do not make noise, कर्ण कठोरम यानी कि अनप्लीजेंट, ईयर्स को अनप्लीजेंट लगे वैसा तू आवाज़ मत कर। क्रॉ बोलता है तो किसी को भी अच्छा नहीं लगता। शांता क्लांता, शांता मीन्स थकी हुई, टायर्ड, क्लांता यानी विदर्ड, एंड पुनर्नोनिता यानी लव वंस मोर, दूसरी बार जैसा उसको लव वंस मोर, वैसे मेरी डॉटर सो रही है। तो वो क्रॉ को बोलता है कि O crow with the harsh voice do not make noise that is unpleasant to the ear. Shanta यानी tired, withered and love once more, my daughter is truly sleeping. तो आपको वायस वाला जो वर्ड आए तो वायस को क्रॉ बोलते हैं, तो उस क्रॉ को कैसा बोला गया है वो याद करके उसका ट्रांसलेशन आपको करना है। यहाँ पे थर्ड, तो थर्ड में जो है यहाँ पे म्याऊं म्याऊं, तो वो म्याऊं म्याऊं वर्ड सुन देख के आपको पता चल जाना चाहिए कि म्याऊं म्याऊं किस कौन करता है, तो कैट। तो पहले क्रॉ का आया, सेकंड में म्याऊं म्याऊं आए तो कैट का, तो कैट को क्या बोला है, तो म्याऊं म्याऊं माँ कुरु घोर विरावम, घोर विरावम यानी कि लाउड साउंड, तू मत कर। चल रे चल रे खल चोर बिडाल, चल चल यानी गो अवे, खल यानी कनिंग, और चोर यानी थीफ, बिडाल यानी कैट। स्निग्धा मुग्धा सेवित दुग्धा, वापिस से एडजेक्टिव यूज किए हैं। स्निग्धा मीन्स जेंटल, मुग्धा यानी इनोसेंट और सेवित दुग्धा यानी जस्ट ड्रंक मिल्क। वैसी मेरी डॉटर सो रही है। तो यहाँ पे कैट को बोला कि तू म्याऊं म्याऊं ऐसा लाउड साउंड मत कर, तू चोर है तो तू यहाँ से चला जा। और इनोसेंट और सेवित दुग्ध यानी just drink drunk milk and gentle, my daughter is truly sleeping. तो उसका ट्रांसलेशन पूरा होगा कि O cunning thief cat, do not make the loud sound of meow meow, go away go away, my gentle innocent daughter has just drunk milk, is truly sleeping. आगे उच्चे मा भश शुनक वराक, फोर्थ थर्ड, उच्चे मा भश शुनक वराक, शुनक वराक यानी कि वीक डॉग। उच्चे माँ यानी कि तू लाउडली बार्क मत कर, भश यानी बार्क मत कर, भव भव ऐसा आवाज मत कर। कार्यविहीन यानी ideal being, Vimala means clean, Kushala यानी एक्सपर्ट एंड सुमनोमृदुला यानी delicate as a flower, my daughter is truly sleeping. आपको याद रखना है कि जहाँ पे डॉग वाला पैराग्राफ आता है वहाँ पे डॉटर के लिए कौन से कौन से एडजेक्टिव यूज़ किए हैं, तो ऐसे आपको ट्रांसलेशन जल्दी से याद रह जाएगा। तो यहाँ पे O weak dog do not bark loudly, O you ideal being do not do bow wow, my daughter who is clean expert and delicate as a flower is truly sleeping. फिर आगे रे रे मशक मा कुरु गान मा स्पृश मा दश रक्त पिपासो। मशक यानी मॉस्किटो, मा कुरु गाना यानी तू गाना मत गा, स्पृश यानी टच मत कर, दश यानी काटना यानी उसको स्टिंग मत कर, रक्त पिपासो वो मॉस्किटो कैसा होता है, रक्त पिपासो यानी वो थर्स्टी फॉर ब्लड, वो ब्लड का थर्स्टी होता है। यहाँ पे वापस से वो डॉटर के एडजेक्टिव आए सुदती, सुदती यानी कि ब्यूटीफुल टीथ, सुमुखी यानी ब्यूटीफुल फेस एंड शोभन गात्री यानी कि lovely limbs. My daughter is truly sleeping. यहाँ पे मॉस्किटो को बोला कि तू गाना मत गा, उसको टच मत कर, स्टिंग मत कर, तू कैसा है, थर्स्टी फॉर ब्लड। और मेरी डॉटर कैसी है, ब्यूटीफुल टीथ वाली, ब्यूटीफुल फेस वाली या लवली लिम्स। तो ट्रांसलेशन उसका होगा कि O mosquito do not sing, O thirsty for blood do not touch, do not sting my daughter with the beautiful teeth, beautiful face and lovely limbs, it truly sleeping. तो यहाँ पे हमारे ये चैप्टर कंप्लीट होता है। तो ये ट्रांसलेशन आपको अच्छे से लर्न करना है।